कहने लगे,
ग्यारह रुपए खर्च किए हैं आपका मकान ढूंढने में।
मैंने दरवाजा खोले बिना कहा, मुझे धिक्कार है कि पच्चीस साल से शहर में हूं, आधा शहर तो कम से कम जानता है, आपको मेरे पते में ग्यारह रुपए लग गए। ये आप मुझसे लीजिए और कहीं होटल में आराम करिए। रिक्शे वाला मुझे जानता था, उसने बारीक इशारा किया ग्यारह रुपए ले लेने का। मैंने उसे ग्यारह का इशारा और कर दिया। मैं जानता हूं उन्हें डाउन समझकर रिक्शा वाले ने कुछ कमा लिया होगा, कोई बुरी बात नहीं। जो रिक्शे वाले को रोज दुकान पर लूटते हैं उनसे उसने ग्यारह रुपए ले लिए, ये शुभ हुआ। वे कहने लगे,
दरवाजा तो खोलिए, मुझे दस मिनट आपसे जरूरी बात करनी है।
नमस्कार दोस्तों, आज पेश खिदमत है हरिशंकर परसाई जी का व्यंग देश के लिए दीवाने आए। ये व्यंग उनके व्यंग संकलन वैष्णव की फिसलन का एक हिस्सा है। देश के लिए दीवाने आए, हरिशंकर परसाई। देश के लिए दीवाने आ गए। दोपहर को दो बजे। सुबह आठ बजे से ग्यारह बजे तक मैं लिखने पढ़ने की जगह से उठता नहीं। फिर दो घंटे बाहर निकलता हूं, दोस्तों से मिलता हूं। कोई दोस्त न मिले तो बस स्टेशन के पास की पुलिया पर बैठकर बसें, कारें और रिक्शे ही देखता रहता हूं। भुनी मूंगफली खाता हूं। फिर भोजन करके एक घंटे आराम। फिर तीन से सात बजे तक लिखना, पढ़ना, सोचना। फिर सात से नौ बजे रात तक दोस्तों के साथ आपस में चर्चा, हंसी मजाक, बिना वर्जना के एक दूसरे की टांग खींचना, और ये सब खुले में, लोगों के सामने। सबका मन चैन पाता है। राशन का झोला लोग भूल जाते हैं। बड़ा आनंद होता है। पर आज दोपहर दो बजे जब मैं रेडियो से वार्ता रिकॉर्ड करा के लौटा और भोजन करने बैठने ही वाला था कि एक सज्जन रिक्शे में पधार गए। साथ में रिक्शा वाला और अंगरक्षक यानी चमचा। दरवाजे पर दस्तक दी। मैं उनसे दो एक बार चार पांच मिनट मिल चुका था। मैं पहचान गया। मैंने देखा वे नशे में धुत थे, न जाने कितनी पी ली थी। चमचा ठीक था, उसने एक बूंद नहीं ली थी। कहने लगे,
ग्यारह रुपए खर्च किए हैं आपका मकान ढूंढने में।
मैंने दरवाजा खोले बिना कहा, मुझे धिक्कार है कि पच्चीस साल से शहर में हूं, आधा शहर तो कम से कम जानता है, आपको मेरे पते में ग्यारह रुपए लग गए। ये आप मुझसे लीजिए और कहीं होटल में आराम करिए। रिक्शे वाला मुझे जानता था, उसने बारीक इशारा किया ग्यारह रुपए ले लेने का। मैंने उसे ग्यारह का इशारा और कर दिया।
मैं जानता हूँ, उन्हें डाउन समझकर रिक्शा वाले ने कुछ कमा लिया होगा, कोई बुरी बात नहीं। जो रिक्शे वाले को रोज दुकान पर लूटते हैं उनसे उसने ग्यारह रुपए ले लिए, ये शुभ हुआ। वे कहने लगे,
दरवाजा तो खोलिए, मुझे दस मिनट आपसे जरूरी बात करनी है।
मैंने कहा, शाम को आइए, मुझे भोजन और आराम करना है, मैं सुबह साढ़े सात बजे से काम कर रहा हूं। कहने लगे,
इंदिरा गांधी भी पांच मिनट का टाइम दे देती हैं, आप उनसे भी बड़े हो गए, आप पांच मिनट टाइम नहीं देंगे?
मैं जानता था जिस हालत में वे थे उसमें पांच मिनट का मतलब दो घंटे होता, यानी नशा उतरने तक। मैंने कहा, छोटे बड़े का सवाल नहीं है, आप पहले पास की पुलिस चौकी जाइए, वहां इंस्पेक्टर से कहिए कि मुझसे मिलना है, वो आपकी तलाशी लेगा और एक सिपाही साथ भेजेगा। वे बोले,
यानी आप प्रधानमंत्री से भी बड़े हो गए, इतनी सुरक्षा?
मैंने कहा, ये बात नहीं है, आप पुलिस चौकी जाएंगे तो आपके सिर पर एक बाल्टी ठंडा पानी डाला जाएगा और फिर सिपाही दो झापड़ मारकर कहेगा, क्यों बे साले, अकेले ही अकेले, हम नहीं, इसलिए शाम को आइए, मगर बात क्या करनी है? वे बोले,
यही देश की दुर्दशा के बारे में।
मैंने कहा, चौबीसों घंटे देश की दुर्दशा की बात होती है, सत्तावन करोड़ आदमी बात करते हैं, पर बात से कहीं देश सुधरता है? आप पांच मिनट बात कर लेंगे तो देश का क्या फायदा होगा? वे हद से बाहर थे। कहने लगे,
तो फिर दुनिया के भले के बारे में बात करूंगा, विश्व कल्याण, देश जाए भाड़ में।
मैंने कहा, मैं न देश का चौकीदार न दुनिया का, आप चौकीदारों से बात कीजिए। वे कहने लगे,
आप शराब पिए हैं।
मैंने कहा, नहीं पिए हूं। एक शराब में खुद डूबा आदमी किसी को नहीं समझ पाता, अपने साथी को भेजो। मैंने चमचे को बुलाया, वो आया। मैंने उससे कहा, सींखचे में से मुझे सूंघ और उन्हें बता। साथी मजा ले रहा था। वो आया, नाक सींखचे से अंदर डाली। मैंने उसकी नाक में मुंह खोलकर घुसेड़ दिया, सूंघा और लौटकर उनसे कहा, भैया आप संभल जाइए, वे तो बिल्कुल ठीक है। वे गली में गए, कुछ और संजीवनी लेकर चले आए। असर हुआ तो बोले,
आप मुझे घर में नहीं आने देंगे?
मैंने कहा, देश की बात तो सींखचों के आर पार से भी हो सकती है, करिए, मैं और आप कुल एक फुट दूर हैं। मुझे अब मजा आने लगा था। सोचा खा लेंगे खाना कभी। वे कहने लगे,
सुना है आप कॉफी पीते हैं?
मैंने कहा, हाँ, छह साल कॉफी पी, अब एकदम बंद कर दी है। वे बोले,
सिर्फ छह साल? मैं तीस सालों से पी रहा हूं।
मैंने कहा, आप मेरे परदादा हुए, प्रणाम करता हूं, आशीर्वाद दीजिए कि आपके सरीखा पुण्यवान न बनूं। उन्हें शायद थोड़ी शर्म आई, कहने लगे,
आप जैसा आदमी मुझे प्रणाम करे? अरे बाप रे, मैं मर जाऊंगा। किसान, तू मुझे मार डाल, इसी वक्त छुरा भोंक दे।
किशन उनका साथी मुस्कुराया, मेरी तरफ देखा। वे किक में बोलने लगे, इस किक से मैंने अपने आप को अनगिनती लातें मारी हैं, मित्रों को भी, जिन्होंने मुझे हर बार माफ किया है। इतने उपद्रव किए हैं कि confessions of a opium eater से अच्छी किताब बन सकती है। सत्य शुभ हो, अशुभ हो, काला हो, सफेद हो, साहित्य उसी से बनता है। वे कहने लगे,
चलिए बाहर चलें, कुछ लेंगे?
मैंने कहा, मैंने वो सिलसिला बंद कर दिया है। आपका प्रेम है तो एक ब्लैक नाइट की कीमत दे दीजिए, मैं बिजली का बिल चुका दूंगा। वे कहने लगे,
आपको चलना होगा, मैं मोहल्ले में तूफान खड़ा कर दूंगा।
मैंने कहा, आप पिट जाएंगे, उधर देखिए, आठ मजदूर आपकी सेवा के लिए तैयार खड़े हैं, पूछ गए हैं। इधर ये चार युवक, या मैं पुलिस को फोन कर दूं? वे दबे, बोले,
वो जो आपको शराब पिला दे उसके खिलाफ आप नहीं लिखते, ये क्या बात है?
मैंने कहा, आप दो बोतलें रख जाइए और आठ दस दिन में अपने खिलाफ पढ़ लीजिए, मैं लिखूंगा। अब वे उतार पर थे, कहने लगे,
आप मुझे बैठक में नहीं आने देंगे?
मैंने कहा, नहीं, इंदिरा गांधी मुझे शराब पिलाती हैं, इसलिए मैं उनके खिलाफ लिखता हूं। आपका सिद्धांत कहां उड़ गया? साथी ने इशारा किया कि इन्हें अंदर आ ही जाने दो। मैंने दरवाजा खोल दिया। वे बैठ गए, कहने लगे,
इतनी देर तो प्रधानमंत्री के बंगले के सामने नहीं खड़ा रहना पड़ता।
मैंने कहा, मैं लेखक हूं, प्रधानमंत्री नहीं और ना ही संसद सदस्य। मुझे वोट नहीं चाहिए, वोट वाले फौरन दरवाजा खोलते हैं। वे अब कुछ शांत हुए, कहने लगे,
देश का भविष्य आपके ही हाथों में है।
मैंने कहा, देश का भविष्य मेरे हाथ में हो, पर दबे माल का गोदाम तो मेरे हाथ में नहीं है। आप क्या धंधा करते हैं जो ग्यारह रुपए रिक्शे वाले को दे लेते हैं? वे साफ बोले,
साफ बताऊं, नंबर दो, जमाखोरी, मुनाफाखोरी, खूब कमाते हैं, खूब पीते हैं, खूब आनंद करते हैं।
मैंने कहा, जब अभी आनंद है तो फिर देश की दशा आप क्यों सुधारना चाहते हैं? देश की दशा सुधरेगी तो आपकी बिगड़ेगी, आपकी खटिया खड़ी हो जाएगी।
वे कहने लगे,
मुझे इतना क्लेश हुआ जब सुना कि आप पर हमला हुआ है, पर इस देश ने उनका क्या कर लिया? ये मुर्दा देश है।
मैंने कहा, आपको क्लेश हुआ पर आपने क्या कर लिया? वे चुप हो गए। मैंने कहा, करने का वक्त होता है, बेवक्त करना आत्मघात होता है। उन्होंने बेवक्त किया, हम वक्त से करेंगे। वे अब अच्छी बातें करने लगे थे, कहने लगे,
आप पहले सरीखे ही आग उगलें।
मैंने कहा, आग उगल रहा हूं, पर आप चाहते हैं सिर्फ कुछ अफसरों पर उगलूं ताकि आपका गोदाम तोड़ा न जाए। आपने पिछले छह महीनों से मेरा लिखा हुआ पढ़ा है? वे बोले,
हम तो ऐसे ही कोई डेली में पढ़ लेते हैं।
मैंने कहा, जब पढ़ा ही नहीं तो लिखे पर बात क्यों करते हो? फिर मैंने कहा, आपके साथी ही कहते होंगे कि पीट साले परसाई को, पीट अफसर को, जिससे नंबर दो की सड़क पर कदम बढ़ाने की उसकी हिम्मत न पड़े और हम जनता का खून चूसें। अब मैं लिखता हूं, गोदाम को या तो तोड़ो या आग लगा दो। जो आदमी नहीं खा पाता उसे आग को सौंपो। हालांकि मैं जानता हूं कि प्रेम बड़ा है शासन में, नेतृत्व में और आदमखोर में। वे शांत हो गए, कुछ शोकग्रस्त भी, कुछ पछतावे में भी। आंखों में आंसू आ गए। आदमीयत पानी बनकर निकल रही है, पता नहीं जन की आंखों से खून बनकर कब निकलेगी। मैं इंतजार में हूं। फिर उन्होंने पूछा कि फला फला मंत्रियों से आपके कैसे संबंध हैं? दो तीन खास विभागों के दो तीन खास मंत्रियों के बारे में पूछा। मैंने कहा, अच्छे संबंध हैं। समझ गया, मंत्री से काम कराने शहर से निकले होंगे, पर रास्ते में वो दुकान मिल गई होगी। मैं सब समझ गया। तब मैंने उनसे कहा, आप विदा हों, मैंने काफी समय आपका नष्ट किया, क्षमा करेंगे। वे बीड़ी जलाए थे दाएं हाथ में। मैंने कहा, बीड़ी बाएं हाथ में ले लीजिए, मैं दाएं हाथ से हाथ मिलाऊंगा, मेरा हाथ बीड़ी से जल जाएगा। उन्होंने बीड़ी बाएं हाथ में ले ली। मैंने उनसे कसकर हाथ मिलाया और कहा, बहुत आभारी हूं, रिक्शा आपका इंतजार कर रहा है। वे कहने लगे,
आप मुझे घर से निकाल रहे हैं?
मैंने कहा, नहीं, मैं प्रेम से हाथ मिलाकर आपको ससम्मान विदा कर रहा हूं। आप तो एक रिश्ते से मेरे परदादा होते हैं। साथी ने उन्हें रिक्शे में बैठा दिया। देश का भविष्य तय हो गया, विश्व का भी। पर मेरा अंदाज है उन्होंने जरूर किसी बार में बैठकर देश और विश्व के कल्याण के बारे में सोचा होगा। दोस्तों, इस व्यंग के वाचन में आपको आनंद आया कि नहीं, मुझे कमेंट कर जरूर बताएं। इसको शेयर करें ताकि ये व्यंग अधिक से अधिक लोगों तक पहुंच सके। द serious comedy show पर आपके आगमन का बहुत बहुत धन्यवाद।